गुरुवार की प्रदोष कामना की पूर्थी तर्थी प्रदोष बन सके तुम्हारे पास में शिवालय हो या बेलपत्री का भ्रक्चु वहां दीप दान अवश्य करना चाहिए अब एक बात पर समर्ण आपको रहे थोड़ा सा अगर कि किसी कामना के वश्य अगर हम दीप लगा रहे हैं या हमारे मन में कोई भावुत्पन है और हम बाबा से कहना चाहते हैं कि बाबा मेरा ये कारे है आप पून करिएगा तो फिर शुमंदिर में भी लंबी बाती का या सुम्बर की अस्तमी या सुम्बर या आतो शिवरत्तरी को बाबा से निवेदन करते हैं हां विशेश जब कोई एक बहुत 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 बड़ी बात हो और आपके कारे में कहीं अटकल हो रही हो तो एकी दीप में दो बाती है शिव और शक्ति लंबी बाती बनाए शिव और शक्ति के नाम से दो बाती एक सांत एक दीप में भी लगा सकते हो पर कब जब विशेश कोई आपका कारे हो विशेश कोई का पर बांथन शिव प्रयोग जब पिशम परिस्थिती में फसे हुए हो और एसा लग रहा है कि हम बहुत बड़ी समस्या में उल्जे हुए और इससे निकल नहीं रहा है यह बहुत बड़ा काम है हमारा हो नहीं रहा चाहे प्रशासनी को चाहे अन्य कोई की चीज का हो कुछ मत करना एकांत के शुमंदर में जाइए अगर एकांत का शुमंदर भी नहीं मिले तो एकांत में कहीं छोटा सा मिट्टी का शिविलिंग का निर्मान करिए पार्थिव शिविलिंग का निर्मान करिए पर करना एकांत में घर के बाहर एक बेल पत्र बहुत ध्यान से सुनना एक अंतेश्वर महादेव का ये परतान जब किसी विश्रम परिस्थिती में उल्जे हुए हो बहुत बड़ी समस्या सामने आकर खड़ी हो गई है सब के हाथ जोड लिये सब से निवेदन कर लिया कि हमारा ये काम कर दो नहीं हो रहा सब दूर से महनत कर लिये परिश्रम कर लिया है परिश्रम तब भी भी जारी रखना एक बेल पत्र एक चावल का दाना अवार एक सफेद कुश्ट शमी का पत्ता एक छोटी सी दुर्वा जानते हैं समया जमीन पर दूब लगी है रहती है दुर्वा दुब दुर्वा एक दुर्वा वो दुर्वा में बस दुर्वा में वो जो दुर्भा होती है कोई कोई दुर्भा एक डंडी की होती है दुर्भा में बस इतना दिहान रखना कि दुर्भा एक रहे और उस में से दो पत्थियां निकली हुए हो लोगोने पहले बोलो जम के दुर्भा एक हो और दो पत्ती एक ही कहलाई कि दो पत्ती निकली दुर्भा एक स्वेत पुष्प शमी का पत्ता बेलपत्र चावल का एक दाना इकांत में कोई श्युमंदिर हो अगर मंदिर ना हो तो एक छोटा सा पाष्प्धिव श्युलिंग representing निर्माण किसी पेड़ केских नीचे एकांत में जाकर पूजन करकर अराधना करकर गीकादीत लगाकर एक-एक सामगरिए शिव जी पर अपने मन की कामना करकर समर्पित करना प्रारम कर दीजिए शुरूबात दुरुबा से करना दुरुबा के बाद में स्वेथ पुश्व शमी का पत्ता चावल का दाना और बेल पत्री सबसे आख दीजिए बाबा को समर्पित करकर हरदाय से प्रातना करकर बाबा से निविदन करकर दीप अगर मंदिर में कर रहे हो तो दीप ठंडा होने का इंतजार मत करना अगर पेड़ के नीचे एकांत में शिवलिंग का निर्वाण करकर पूजन कर रहे हो तो दीव ठंड़े होने का इंतजार करना दीव ठंड़ा हो जाए तब भगवाण शिव को ले जाकर विसरजन करना जो जो एक पिल पत्री है बस उसको घर ले कराना वाकी का सब भी सर्जन कर कराना मेरा 31 महादेव उसकारी में सभलता प्रणाइव करूबार की प्रदोष पढ़ती है तो शिव गंगा के स्थल पर निमास